अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Crispy Chicken Wings बनाने की रेसिपी, जो कि अक्सर आपने ऑर्डर करके खाई होगी, अक्सर शादियों में खाई होगी या फिर शादियों के घर में भी खाई होगी। शादी के ज़िक्र से याद आया कि अगर आप निकाह के लिए रिश्ता देख रहे हैं तो Nikah Forever डाउनलोड कर लीजिए। Nikah Forever डॉट कॉम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको बेस्ट रिश्ते मिलते हैं। यहाँ पर 9 लाख से भी ज़्यादा यूज़र्स हैं। आपको मिलेंगे रिलेशनशिप मैनेजर जो आपकी हेल्प करते हैं एक अच्छा रिश्ता देखने में। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये सेफ़ है या नहीं, तो फिर बेफिक्र रहिए, ये 100% सेफ़ है, कंप्लीट प्राइवेसी के साथ। अगर आप रिश्ता देख रहे हैं तो अभी ही डाउनलोड कर लीजिए Nikah Forever dot com. Link जो है वो बायो में प्रोवाइडेड है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Crispy Chicken Wings। तो यहाँ पर मैंने आधा किलोग्राम Chicken Wings लिए हुए हैं, जिनको मैंने ब्राइन कर लिया था। ब्राइनिंग के लिए अच्छे खासे पानी में इसको डुबो लीजिएगा, एक चम्मच सिरका डाल दीजिएगा और एक चम्मच नमक डालकर एक घंटे छोड़ दीजिएगा। फिर खूब अच्छे से इसको वॉश कर लीजिएगा, आपका चिकन खूब अच्छे से ब्राइन हो जाएगा। इधर हमें एक मसाला तैयार करना है। इसमें एक टीस्पून अदरक का पाउडर, एक टीस्पून लहसुन का पाउडर, आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून से भी थोड़ा कम काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून paprika powder जो कि ऑप्शनल है, और एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर। ये मसाले हम एक बोल के अंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से इसकी मिक्सिंग कर देंगे। अब हम डालेंगे इसके अंदर सिरका। तो एक टीस्पून के करीब सिरका डालेंगे। सफ़ेद सिरका डाल रही हूँ मैं, नहीं आपके पास तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। एक टीस्पून डालेंगे इसमें soy sauce और दो टीस्पून के करीब रेड chili sauce डालेंगे और ख़ूब अच्छे से इसको मिला देंगे। अभी ये काफ़ी गाढ़ा सा है तो एक से दो चम्मच पानी डालकर इसका हम एक इस तरह से एक स्पाइस मिक्स तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, एक या दो चम्मच ही डालिएगा। और अब इसमें ब्राइन किया हुआ चिकन डाल देंगे और ख़ूब अच्छे से इसको मिला देंगे। मसाला अच्छे से चिकन में जब लिपट जाएगा तो हम इसको रख देंगे मैरिनेशन के लिए। कम से कम डेढ़ से दो घंटा आप इसको मैरिनेट कर लें, क्योंकि जितना अच्छा ये मैरिनेट होगा उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। टाइम की कमी है तो कम से कम आधा घंटा तो मैरिनेट कर ही लीजिएगा। अब एक छन्नी लेंगे और इसके ऊपर हम डालेंगे मैदा। तो दो cup के करीब मैं इसमें मैदा डाल रही हूँ। एक चौथाई cup डाल देंगे corn flour, जिससे कि बहुत ही क्रिस्पी कोटिंग होगी। कुछ मसाले डाल देंगे इसमें, आधा टीस्पून baking powder, आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून paprika powder या फिर लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून अदरक का पाउडर, आधा टीस्पून लहसुन का पाउडर और आधा टीस्पून के करीब काली मिर्च का पाउडर। तो इन मसालों को पहले हल्का सा मिला देंगे और मिलाकर हमें इसको मैदे के अंदर डाल देना है और एक बार हल्का सा चम्मच से इसको मिला देंगे और अब इसको छान लेंगे। तो इस तरह से ये कोट करने के लिए हमारा एक मिक्सचर तैयार हो गया है, Dry mixture.
और इधर एक बोल में एकदम ठंडा पानी लेंगे तो चिल्ड पानी ले रखा है मैंने, बर्फीला पानी है ये। अब एक एक चिकन का विंग लेंगे। चिकन के विंग को मैंने बीच से काट लिया था क्योंकि मुझे बहुत बड़ा पीस लग रहा था। आप चाहें तो पूरा पीस यूज़ कर लें या फिर दो हिस्सों में उसको काट लीजिएगा। मैदे में हम विंग को अच्छे से कोट कर लेंगे और फिर निकाल कर इसको ठंडे पानी में डाल देंगे। बस डालेंगे और निकाल लेंगे, बहुत देर इसको नहीं छोड़ेंगे इसके अंदर। अब फिर से हमें इसको मैदे के मिक्सचर में डालना है और अब हमें इसको खूब अच्छे से इस तरह से दबा दबा कर इसके अंदर इसको लपेट लेना है। मैदा खूब अच्छे से चिकन विंग पर लिपट जाएगा। अब इसको छः सात बार इस तरह से झाड़ दीजिएगा। आप जितना झाड़ेंगे उतने ही अच्छे इसके क्रम्स खुल कर आएंगे इस तरह से। तो बस यहाँ पर चार पांच विंग्स एक साथ मैं तैयार करूँगी और फिर इनको फ्राई करूँगी। विंग्स को मैदे में कोट करने के बाद आप इसको फ्रीज़ वगैरह नहीं कर सकते हैं। अगर फ्रीज़ कर लेंगे तो कोटिंग बहुत सख्त हो जाएगी। इनफैक्ट विंग्स को मैदे में कोट करने से पहले आपको तेल गरम कर लेना है। तेल को प्रॉपर गरम कर लीजिएगा, उसके बाद आप विंग्स को मैदे में कोट कीजिएगा और फिर डायरेक्टली इनको फ्राई कर लीजिएगा। तेल जो है वो प्रॉपर गर्म होना चाहिए। यहाँ पर तेल मेरा खूब अच्छे से गर्म है और मीडियम फ्लेम पर हमें इनको फ्राई करना है। आठ से दस मिनट लगेंगे विंग्स को फ्राई होने में, क्योंकि ये छोटे पीसेस होते हैं, आठ से दस मिनट में आराम से पक जाते हैं। यहाँ पर मैं राइस ब्रान ऑयल का यूज़ कर रही हूँ, जो कि फ्राइंग के टाइम पर इस तरह से झाग छोड़ देता है, जिसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। अब आप इसको डेढ़ से दो मिनट के लिए टच नहीं करना है। जब कोटिंग फर्म हो जाएगी तब इसकी साइड्स को हम पलटेंगे और इसको साइड्स बदलते हुए आठ से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। आठ से दस मिनट में हमारी कोटिंग भी एकदम क्रिस्पी हो जाएगी और चिकन भी अंदर तक अच्छे से गल जाएगा। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी फ्लेक्स आए हैं, जो कोटिंग के अंदर फ्लेक्स आने चाहिए वो एकदम परफेक्ट आए हैं और एकदम क्रिस्पी हमारी कोटिंग बनकर तैयार हुई है। और इस तरह से हमारे बहुत ही क्रिस्पी करारे chicken wings बनकर तैयार हैं, जो कि बिल्कुल KFC style बनकर तैयार होते हैं। इनफैक्ट अगर आपने KFC में chicken wings खाए हैं तो आप एक बार इस तरह से अपने आप से इनको बनाइएगा, फिर आपको खुद लगेगा कि हाँ घर पर बने हुए जो chicken wings है ना, बाज़ार के महंगे महंगे रेस्टोरेंट्स के chicken wings के कंपैरेटिवली कहीं टेस्टी बनते हैं, बहुत ही अच्छे बनते हैं और बहुत सारे बन जाते हैं। एकदम लो बजट में ढेर सारे विंग्स बनाने हैं तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छे आपके crispy chicken wings बनकर रेडी होंगे। चलिए हमारे crispy chicken wings तो तैयार हो गए। इसके साथ के लिए एक dip तैयार कर लेते हैं। चार चम्मच गाढ़ा दही लेंगे और इसमें दो चम्मच मेयोनीज़ डाल देंगे। अब हल्के फुल्के पाउडर मसाले डालेंगे, एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लहसुन का पाउडर और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक चौथाई चम्मच नींबू का रस डालकर खूब अच्छे से इसको मिला देंगे। तो ये हमारी एक बहुत ही मज़ेदार सी dip बनकर तैयार हो गई है और बहुत अच्छी लगती है। इसके साथ जब हम chicken wings को सर्व करते हैं तो टेस्ट दोगुना हो जाता है।
और इस तरह से हमारे बहुत ही टेस्टी chicken wings बनकर तैयार हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी बने हैं और आपने देखा कितनी आसानी से हमने इनको बनाकर तैयार कर लिया है। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब के मत जाइएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।